बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज का जो चैप्टर है हमारा computer science ICS second year, chapter number five, introduction to Microsoft Access. तो इस चैप्टर में हम देखेंगे कि ms Access क्या है और इसको यूज़ करने का प्रोसेस क्या है, इसको यूज़ क्यों करते हैं। तो इससे पहले तक अभी तक जो हम डिस्कस कर चुके हैं वो database system, file processing system, database system के एडवांटेजेस, डाटाबेस डिज़ाइन करने के प्रोसेस और भी हम बेसिक चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। तो हम पहले ये भी पढ़ा है कि DBMS क्या है, Database Management System क्या है। तो हमने देखा था कि Database Management System एक सॉफ्टवेयर है, एक एप्लीकेशन है, एक प्रोग्राम है जो डाटाबेस को बनाने के लिए, डाटाबेस क्रिएट करने के लिए यूज़ करते हैं। तो चैप्टर नंबर फाइव में एक्चुअली ये DBMS की एक एग्जांपल ms Access से ms Access को ही डिस्कस किया गया है। तो उसको हम देखते हैं कि ms Access को यूज़ कैसे करना है, डाटाबेस कैसे बनाते हैं। तो ये चैप्टर नंबर फाइव में इन चीज़ों के बारे में डिस्कस किया है। तो स्टार्ट करते हैं। तो ms Access, जैसा कि मैंने बोला है कि ये एक DBMS है जो डाटाबेस क्रिएट करने के लिए यूज़ होता है। इससे पहले एक टर्म टर्म है वो मैं मैं यहाँ पे क्लियर करता जाऊँ, पहले भी आप लोगों को पता है कौन सी टर्म है, data integrity. Data integrity refers to the accuracy and consistency of data. Data integrity का मतलब ये है कि डाटाबेस के अंदर जो मौजूद डाटा है वो एक्यूरेट और कंसिस्टेंट फॉर्म में होगा। A good database will enforce data integrity wherever possible. यानी ये कोई डाटाबेस है वो इन्फोर्स करेगा डाटा इंटेग्रिटी को, ठीक है। फॉर एग्जांपल, यहाँ पे एग्जांपल भी दी हुई है, a user could accidentally try to enter a phone number into a date field. तो बाज़ का ऐसा पॉसिबल है कि डेट कोई कोई फील्ड है, डेट ऑफ बर्थ है, तो उसमें एक्सीडेंटली अनजाने में कोई डेट ऑफ बर्थ की जगह पे कुछ और इंटर कर दिया जाए। तो DBMS ऐसा होना चाहिए, हमारा डाटाबेस ऐसा होना चाहिए कि वो इन्फोर्स करे कि नहीं, यहाँ पे आपने डेट ऑफ बर्थ ही इंटर करनी है। मैं यहाँ पे एक फॉर्म खोल लेता हूँ, डाटाबेस एक बना पड़ा है उसको देख लेते हैं। एक डाटाबेस को मैं ऊपर कर लेता हूँ, स्टूडेंट्स के नाम से एक डाटाबेस बना हुआ है। मैं एक फॉर्म खोल लेता हूँ, स्टूडेंट्स डिटेल। अब यहाँ पे गौर कीजिएगा, मैं ये फॉर्म है एक, अभी ये सारा कुछ पता चल जाएगा कि आपने कैसे बनाना है क्या नहीं। फॉर एग्जांपल ये डेट ऑफ बर्थ की एक फील्ड है, ठीक है। यहाँ पे क्या आना है, डेट ऑफ बर्थ। अब डेट ऑफ बर्थ की जगह पे मैं देखें ऐसे कुछ ना कुछ ये लिख दिया, ऐसे डमी डाटा, क्लियर। अब देखना, ये देखें क्या किया, The value you entered is not valid for this field. तो यही डाटा इंटेग्रिटी, यानी कि इस DBMS ने इन्फोर्स कर दिया, हमें बता दिया कि ये वैल्यू आप यहाँ पे इंटर नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि ये date of date of birth नहीं है। अब देखिएगा, अगर मैं यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सही वाली इंटर करूँगा तो फिर मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो फिर मेरे पास कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। चलिए सपोज अब ये देखें डेट एक वैलिड है, अब देखें ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं, अब क्लिक हो गया है। तो ये चीज़ है डाटा इंटेग्रिटी। क्लियर है? मुझे उम्मीद है कि ये आपको क्लियर हो चुका होगा। क्लियर? तो data integrity refers to the accuracy and consistency of data. Clear? अच्छा, अब देखते हैं कि what is MS Access, what are the benefits of using it. MS Access क्या है और उसको यूज़ करने के बेनिफिट्स क्या हैं। तो हम बुक को फॉलो करते हैं, जो text Punjab text book board की बुक है। तो ms Access के जो फीचर्स हैं वो क्या है? Sample database. MS Access का फीचर है कि इसमें डेटाबेस के कुछ सैंपल मौजूद हैं। क्लियर? मैं आपको यहाँ से शो भी करवा देता हूँ। मैं एक बल्कि एक न्यू इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ। ये सारी चीज़ें हमने इसी चैप्टर के अंदर सीखनी है एक्चुअली। तो ये Microsoft Access में ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे देखिएगा कि ये देखें सैंपल टेम्पलेट ये मौजूद है। अब यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, ये देखें मेरे पास बहुत सारी ms Access ने डेटाबेस सैंपल के तौर पे दिए हुए हैं। मैं स्टूडेंट्स का डेटाबेस क्रिएट करना है, फैकल्टी का क्रिएट करना है, ठीक है, इवेंट से क्रिएट कर रिलेटेड क्रिएट, मार्केटिंग प्रोजेक्ट्स का क्रिएट करना है, सेल्स के रिलेटेड करना है, तो मेरे पास कुछ सैंपल्स मौजूद हैं। ठीक है, तो उन सैंपल्स में एडिटिंग कर सकते हैं। जैसे स्टूडेंट्स, ये इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ, ये डेटाबेस क्रिएट हो गया। ठीक है, अब ये मौजूद है ऑलरेडी। अब ये देखें यहाँ पे ये टेबल्स ऑलरेडी बने हुए हैं। खैर परेशानी की कोई बात नहीं है, हम ये सारी चीज़ें सीखेंगे कि ये टेबल्स कैसे बनाते हैं। तो खैर बात करते हैं हम दोबारा, मैं बुक के ऊपर आ जाता हूँ। बात करने का मकसद ये है कि ms Access का ये फीचर है कि इसमें सैंपल डाटाबेसेस मौजूद हैं। ठीक है, ये कुछ नोट्स बनाए हुए हैं, उसको देख लेते हैं। अच्छा, ms Access क्या है? Microsoft Access is a database management system of Microsoft company. ये Microsoft Company का DBMS है, Database Management System है। और भी बहुत सारे हैं, डिफरेंट कंपनीज के हैं। क्लियर है? जैसे एक DB2 है, वो सन माइक्रो सिस्टम कंपनी का है। इसका माइक्रो माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल स्टूडियो है, वो इस Microsoft Company का ही एक और भी है, और भी बहुत सारी कंपनियों के हैं। ठीक है, तो बात करने का मकसद ये है कि ये ms Access जो है ये DBMS से किस कंपनी का? Microsoft Company का। The purpose of creating this application is to allow the user to store and manage their data easily.
अब नीचे एग्जांपल्स दी हुई हैं कि इसका मकसद क्या है। For example the product in a warehouse, students information को स्टोर करने के लिए आप ms Access को यूज़ कर सकते हैं, टीचर्स इंफॉर्मेशन को, ठीक है, ordering in the super marketing, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। क्लियर हो गया? तो ये एग्जांपल्स दो, दो तीन दी हुई हैं। ओके, तो फीचर्स की बात कर रहे थे। सैम्पल डेटाबेस एक फीचर तो ये है। दूसरा फीचर क्या है जी? Wizard. As it, as its name, these are really a magical component of Microsoft Access. क्या है मैजिकल कंपोनेंट, क्यों है जी? Using wizard, user can create database in a couple of minutes. User can even create and customize almost all objects of the Microsoft Access, tables, queries, forms and reports. Sample database की तरह विजर्ड भी है। क्या है इनमें फ़र्क भी थोड़ा सा बता देता हूँ। सैम्पल डेटाबेस का मतलब ये कि डेटाबेस ऑलरेडी बने पड़े हैं, मतलब क्या करना, पूरे को पूरा डेटाबेस बना, उसमें table क्रिएट हुए हुए हैं, फॉर्म्स क्रिएट हुए हैं, हम अपने हिसाब से उसको चेंजिंग कर सकते हैं। विजर्ड भी यूँ कह लें कि sample tables, sample queries, sample forms and sample reports कुछ बनी पड़ी है, उनको हम यूज़ कर सकते हैं। क्लियर है? तो फिल वक्त फॉर the time being आप इन पॉइंट्स पे गौर रखें, अपने जहन में रखें, ये सारी चीज़ें हम इसको वन बाय वन सीखेंगे। एक और फीचर क्या है जी, key to understand the structure. Microsoft presents the structure of relations in a graphical form. In this way, user can easily understand the entities and attributes. It is also helpful in creating and viewing their relationship. तो ये भी एक इसका फीचर है ms Access का कि हमें एक ग्राफिकल इंटरफेस मिल जाता है जिससे पता चल जाता है कि टेबल्स का आपस में रिलेशंस क्या है। क्लियर है? एक और फीचर क्या है जी, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इंटीग्रेशन। तो it can also be used with Word, Excel and other Office application to create mail merge chart वगैरह। क्लियर? तो Microsoft Access का एक फीचर ये है कि इसको Microsoft Access में जो डेटाबेस बनाया होगा तो इसका जो डाटा है हम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की जो दूसरी एप्लीकेशन है वर्ड या एक्सेल उसमें इस ms Access को इंटीग्रेट कर सकते हैं। इंटीग्रेट करने का मतलब ये कि यहाँ के जो बनाया हुआ डाटा है वो हम एम एस वर्ड के ऊपर भी लेके जा सकते हैं। मैं यहाँ पे एंट्री करते रहेंगे, एम एस वर्ड पे भी खुद ही एंट्री होती जाएगी, हमें तो बार बार नहीं करनी पड़ेगी, या एक्सेल में खुद ही होती रहेगी। इसको बोलते हैं इंटीग्रेशन। ठीक है, तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इंटीग्रेशन ये भी एक इसकी एक फीचर है। Easier programming, एक ये भी फीचर है। Simple code with macros is used to program different task of Microsoft Access. ठीक है। Common standard, it has common standard with other application standards, यानी कॉमन स्टैंडर्ड इसमें मौजूद है। रिडंडेंसी, रिडंडेंसी क्या है? Duplication of data. MS Access का एक फीचर ये है कि डाटा को डुप्लीकेट नहीं होने देगा, ये फौरन वार्निंग दे देगा, बता देगा कि यहाँ पे डाटा रिडंडेंसी हो रही है, उसको सेव ही नहीं करेगा एक्चुअली उस डाटा को, ठीक है ना। जैसे अभी आपको बताया ना, डाटा इंटेग्रिटी के एक फॉर्म खोल के दिखाया था, ठीक है। तो इस ये भी एक इसका ms Access का फीचर है, ठीक है। तो अभी इस चैप्टर, इस टॉपिक में डिस्कस किया है वो क्या है, data integrity, MS Access क्या है, ms Access के फीचर्स क्या है, सैम्पल डेटाबेस मौजूद है, विजर्ड मौजूद है, key to understand, Microsoft integration, easier programming and common standards and redundancy, ठीक है जी। तो ये पॉइंट्स अपने जहन में रखिएगा, ये सारे पॉइंट्स आपको 100% क्लियर हो जाएंगे जैसे जैसे हम इस चैप्टर के आगे मूव करेंगे, आगे नेक्स्ट पढ़ते जाएंगे, ठीक है। तो फॉर द टाइम बीइंग आप इनके थोड़ा सा रिव्यू कीजिएगा, इसको स्टडी कीजिएगा। उसके बाद बात करते हैं कि वर्जन ऑफ Microsoft Access. अब ये topic version of Microsoft Access ये आपके बुक में नहीं है, ये वैसे आप शामिल किया हुआ है कि इसके वर्जन कौन कौन से ms Access के। तो जाहिर सी बात है हर चीज़ update होती है टाइम के साथ साथ, कोई भी चीज़ आप देख लें, किसी भी चीज़ की एग्जांपल देख लें तो जाहिर सी बात है जिद्दत आती जा रही है तो उसमें अपडेशन होती जा रही है। तो वर्जन जो है पहले 1.0, फिर 1.1, फिर 2.0 एंड बला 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 के चलता जा रहा है Microsoft Access 2019, ठीक है जी। तो ये ये इसके डिफरेंट वर्जन जो है, ठीक है। तो अभी के लिए इतना काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे how to create database in MS Access. Clear? तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।